शिरुआत अस्वक्ती बड़ी ख़वर के साथ करते हैं मुंबई में NCP कमेटी की बैठक हुई है NCP कमेटी ने शरत पवार का स्तीफा नामन जूर कर दिया शरत पवार अपना कारेकाल पूरा करे ये NCP कमेटी का कहना है कि शरत पवार अपना कारेकाल पूरा करे NCP दबतर के बाहर समर्थक लगाटार जुटे हुए है NCP दबतर के बाहर पवार के समर्थर में लगातार नारे बासी की जा रही है क्योंकि जो समर्थक है जो कारे करता है वो यही चाहते हैं कि शरत पवार अपने पद पर बने रहे शरत पवार अपना पद ना छोड़े आखरकार समर्थकों की बात मान ली गई है यही कहा जाएगा क्योंकि इस तीफा ना मंजूर कर दिया गया है सुवसे लगातार इस बैठक का अंतसार किया जो आ रहा था जो NCP कमिटी की बैठक होगी इस बैठक में क्या हो सकता है तो NCP कमिटी ने शरत पवार का अस्तीफा ना मंजूर कर दिया है आपको याद दिला दे कि शरत पवार अपने कारेकाल पूरा करे यह बात NCP कमेटी की तरफ से कही गई है क्योंकि शरत पवार का भी कारेकाल बच्चा हुआ है पूरे तीन साल तक वो अपना कारेकाल पूरा करे उसके बाद कोई फैसला लिया जाएगा यानि अभी जो कुलमिलाका कहा जा सकता है कि शरत पवार अपने पद पर बने रहेंगे क्योंकि उनके स्तीफे को ना मनजूर कर दिया गया है सियासी माईने बहुत सारे निकाले जो रहे ते शायद अंदर खाने कुछ चल रहा है या तो पारिवारे कले चल रही है या फर उनके घर की राजनीती में ही कुछ ना कुछ चल रहा है नाम तो कई अध्यक्षपद को लेकर भी चलने लगे थे जिस दिन शरत पवार ने अपने स्टीफ़ए का एलान किया था उसे दिन से अध्यक्षपद की दौर में तमाम नाम चलने लगे थे आखिरकार कौन होगा लेकिन अब कह सकते हैं कि व्राम लग गया है इस चीज़ पर स्टीफ़ नामंजूर कर दिया गया है शरत पवार का स्टीफ़ नामंजूर अब शरत पवार अपने कारेकार पूरा करें ये बात NCP कमेटी के तरफ से कही गया है यानि कुल में लाकर कहा जा सकता है जो एलान शरत पवार की तरफ से किया गया था उस पर फिलहाल के लिए बिर्वाम लग गया है अब आगे श्रद पवार का फैसला क्या होगा यह देखना होगा तो सुवा से देशवार के निगा है इसklär बैठक पथि की हुई थी और यही कयास लगाय जा रहे थी क्या श्रद पवार अपना फैसला इसमें वापस ले सकते या पिर पारटी के नए अ समर्थे काल पूरा करें उसके बाद कोई फैसला लिया जाएगा आपको ये भी बता दे कि आपने पर बने रहे शरत्पोंचार अपना पर संभाले उनको रोते हुए देखा गया उसमarin पिलाएं भी शामिल है पुरुश भी शामिल है और लगतारन से पे दफ्तर के बहार नारे-बांसी की जा रही है और जो नारे-बांसी की जा रही है जो समर्थक वहार मौझूद हैं वो शरत पवार के समर्थन में नारेबासी कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि शरत पवार अपना पद ना छोड़े, पवार अपने पद पर बने रहें, तो स्तीफे को नामंजूर कर दिया है, फिलहाल इस पर व्राम लग गया है, अब देखना होगा शरत पवार का अगला फैसला क क्या होता है, किन कारणों के चलते, उन्होंने अपने पद से स्तीफा दिया था, क्या कोई पारिवारी कारण थे, या फिर कोई राजनितिक कलेदी। जानकारी क्या हुआ बैठक में? जबकि इतने सारे लोगों का सामोहीक त्याग पत्र भी आया है, कई जीले के पदाधिकारी त्याग पत्र दे दिये हैं, कई तालुका के लोग त्याग पत्र दे दिये हैं, राष्टवादी पार्टी के पास अब कोई रास्ता नहीं रह गया था, और इसलिए जो अभी बैठकी हुई, जो इनके कमिटी ने एक फैसला लिया, कि जो सरत पवार ने ये निर्णे लिया है, वो कमिटी को ना मंजूर है, और ये जो कमिटी का निर्णे है, वो सरत पवा है, वो समभावना ये विफ्ट की जा रही है, कि सरत पवार कारिया धक्ष का चुनाओ कर सकते हैं, एक कारिया धक्ष रख सकते हैं, क्योंकि एक दम से अब उनको त्याग पत्र देना या पार्टी के धक्ष पर छोड़ना साइच संभाव ना हो, क्योंकि पार्टी तूटक में आगे कर दिया जाए, और उससे जो दूसरा कुप नाराज होगा, उससे पार्टी तूट जाएगी, एक ऐसी भी खबर आ रहे थी, कि कुछ राष्टवादी पार्टी के नेता, कॉंग्रेस जोइन करने वाले थे, चाहे दूसरे पार्टी में जा सकते हैं, तो ये सब ज जलके देखा जाएगा कि पार्टी को कैसे समालना है, और आगे किसको रखना है, जो स्थीफिक एलान का फैसला शरत पवार ने किया था, उस पर फिल्हाल तो वराम लग गया है, या फिर कोई और विकल्प अपना सकते हैं, शरत पवार? बिल्कुल ऐसा कहा जा सकता है, क्योंकि जब कमिटी ने उनका फैसला और उनका जो त्याग पत्र था उसको नामंजूर कर दिया है, तो कमिटी सरत पवार के उपर छोड़ दे कि सरत पवार जो निड़े लेंगे, वो सभी को माने होगा, तो ये तो जब सरत पवार का बयान क्योंकि हो सकता है, आज सरत पवार भी बयान देंगे, क्योंकि सरत पवार मुंबई के जो एंसीपी का कर्याल है, वहां पहुंच रहे हैं, तो कमिटी के लोग उनसे भी मिलेंगे, उनसे भी चर्चा होगी, और उसके बाद जो उनका निड़े होगा, वो निकल के सामने आपनात्मक रूप से जुड़े हुए, जो की देख रहा है, उनका प्रेम देख रहा है, बिल्कुल देख रहा है, लोग जुड़े हुए हैं, क्योंकि तो तारी को देखिए, जब सरत पवार ने ये घोचना की, तो लोगों के आँखों से आँसू निकल ले थे, कई उनके उस पार्टी में जो पार्टी को लेके चल सकते हैं, और हर एक पदाधिकारी और काजकरता उनको इज़त देता है, मानता है। हाला कि अलग बात है कि अंदुरूनी कुछ चीजों को ले करके भी पार्टी के काजकरता और तोदाधिकारी बड़ी भावक है कि नहीं पार्टी तूड़ जाएगी, सरत पवार को अध्यक्स पत पे बना रहना चाहिए, इसलिए भी बहुत जादा वहां पे सोर सराबा और लोग उग्र होने की कोसिस कर रहे हैं, देखिए एक अध्यक्स पत छोड़ने को ले करके अगर कोई काज करता आत्महत्या क्या प्रयास करता है, तो ये तो एक बहुत एक्स्ट्रीम लेविल पे चला गया सब चीजे कि नहीं, अब कुछ नहीं हो सकता, और सरत पवार को महाराष्टा में तो उनकी पैट है ही, महाराष्टा में उनको लोग मानते हैं, क्योंकि सरत पवार की वज़स से ही महाविकासा गाड़ी महाराष्टा में बनी थी, महाविकासा गाड़ी चल लही थी, लेकिन सरत पवार के अचानक से हटते ही, जो महाविकासा गाड़ी की नियू है वो भी टकमाग आ गई है क्योंकि अब किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि आगे क्या होगा सरत पवार महाविकास अगाडी में रहेंगे या नहीं रहेंगे उस पर प्रस्ट चिंड और लेडी तिन चार दिन से लगा हुआ जब से यह सब चीजे चल लेगे विनो दाम ने देखा और हम पहले भी इस बात को लेकर बात करते रहे हैं कि शरत पवार अगर कोई फैसला ले ले तो उससे पीछे आठना बहुत मुश्किल है क्योंकि अब तक जो उनकी जवी रही है उसको देखते हुए जो उनकी राजनिती देखी गई है चाहे वो मुखे मंतरी के तोर पर हो या फ़र कैबिनेट मंतरी के तोर पर हो तो क्या अभी इस NCP कमिटी के फैसले से संतुष्ट होंगे सरत पवार या फ़र कोई और विकल्प अपना सकते हैं बिलकुल देखे सरत पवार अब जो निड़ें लेते हैं उसे पीछे तो नहीं उटते हैं लेकिन यह जो दबाव है यह दबाव उनके पार्टी के कर्ज करताओं और पदाधिकारियों का है यह दबाव ऐसा है क्योंकि कोई भी निड़ें होगा तो पार्टी को बचाने का निड़े सबसे पहले होगा और अगर उनको लगता रहेगा शरत पवार अगर इस समझेंगे कि नहीं राष्टवादी कंग्रेस पार्टी टूट सकती है तो जरूर ओ अपना निड़े वापस लेगे ऐसा कर्चकरताओं को लगता है और इसलिए वहाँ पे धरना प्रदर्शन और सूर सरावा के इस्थिती बनी हुई है और जब तक सरत पवार कोई निड़े नहीं लेते हैं चाहे कर्चकरताओं को संबोधित नहीं करते हैं तब तक यह सिलसीला जारी रहेगा ऐसा लगता है विनो जो शरत पवार के समर्थक है इनका लगाव क्या इसलिए भी दिख तरीके से पवार ने पार्टी को संभाल सके कही है यह बिलकुल सही तर्फ पवार जैसा कोई नेता नहीं है क्योंकि यह चीज़त जी देखिये कि जब अजीत पवार भाजबा के साथ में सपत्व में किये थी उस समय भी ऐसा लग रहा था कि पार्टी टूड़ जाएगी व इसको ले करके इतना बवाल मचा हुआ है। उसमें सरत पवार ने भी असपश्ट किया है कि उसमें उनकी हामी नहीं थी, वो उसे राजी नहीं थे। उनके बिरूद्ध में जाकरके अजीत पवार ने ये निड़े लिया था। तो ये तो सही बात है कि सरत पवार जब तक हैं और पदाधिकारी चाहता है कि सरत पवार अध्यक्स बने रहें ताकि पार्टी में एक जूटता बनी रहें।